Hello students, welcome to our channel iPadhai. तो कैसे हो आप सब? I hope आप लोग सब बहुत अच्छे हो, हेल्थ वाइज भी, और आप लोगों की तैयारी Neet के लिए बहुत अच्छी चल रही है। ओके, तो अब ताकि आप लोगों की Neet की तैयारी और अच्छी हो सके और आप लोग Neet में और बहुत ज़्यादा अच्छा रैंक ला सकें, बहुत बढ़िया परफॉर्म कर सकें, उसके लिए मैं आप लोगों के लिए एक स्पेशल वीडियो सीरीज़ लेकर आ रही हूँ, जिसकी हेल्प से आप लोग Neet Physics में और ज़्यादा अच्छा स्कोर ला पाएंगे। ओके, आप लोग अपनी जो तैयारी कर रहे हो वो तो आप करते ही रहो, साथ के साथ आप इन वीडियोस की हेल्प से अपनी परफॉर्मेंस को और ज़्यादा बेटर कर पाओगे, इस बात की मैं गारंटी लेती हूँ। तो बेसिकली आने वाली जो कुछ वीडियो सीरीज़ है उसमें हम लोग क्लास इलेवेंथ का और क्लास ट्वेल्थ का जो ये टॉपिक्स हैं उनको हम कवर करेंगे। ओके, अब कवर किस तरह से करेंगे वो मैं आपको समझा देती हूँ। बेसिकली जो ये आ, कहते हैं ना, ये जो हमारा सब्जेक्ट है फ़िज़िक्स है ना, फ़िज़िक्स जनरली बच्चों को इससे बहुत ज़्यादा डर लगता है। तो डर क्यों लगता है? क्योंकि भाई कॉन्सेप्ट पता होता है, लेकिन जब सामने हमारे न्यूमेरिकल आता है या कोई एप्लीकेशन वाला क्वेश्चन आता है तो हम लोग उस कॉन्सेप्ट को अप्लाई नहीं कर पाते। इसलिए जो फ़िज़िक्स है वो बच्चों के लिए अक्सर टफ हो जाता है। ओके, हो सकता है कुछ बच्चों का ये फेवरेट सब्जेक्ट भी हो, पर मैंने मैक्सिमम बच्चों में देखा है कि उनको फ़िज़िक्स से डर लगता है। तो अब बेसिकली हम इस वीडियो सीरीज़ में ऐसा क्या करने वाले हैं जिससे आपका ये डर ख़त्म हो सके। तो मेरी जो अप्रोच है वो ये रहेगी कि आप लोगों को थियरी ना करवा कर, मैं आप लोगों को थियरी नहीं करवाऊंगी, ठीक है, क्योंकि थियरी तो आप लोग खुद से पढ़ रहे हो, इतने टाइम से पढ़ रहे हो, अब तक थियरी तो आपको पता ही है सारी, है ना। मैं आपको थियरी नहीं करवाऊंगी, मैं आपको डायरेक्ट न्यूमेरिकल्स करवाऊंगी। न्यूमेरिकल्स और जो एम सी क्यूज़ हैं वो एम सी क्यूज़ जो पिछले सालों में आए हुए हैं या फिर जिस तरह के एम सी क्यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा पूछे जाते हैं, है ना, हम लोग उन एम सी क्यूज़ पर फोकस करेंगे। तो अब इसकी अब बेसिकली जो ये अप्रोच है उससे हम कैसे अपनी परफॉर्मेंस को बेटर कर पाएंगे वो हम समझते हैं। तो होगा, होगा क्या कि जब आप न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे या जब आप कोई एमसीक्यू को सॉल्व करने की कोशिश करोगे तो आप ऑटोमेटिकली उसमें किसी ना किसी थियरी का कॉन्सेप्ट अप्लाई करोगे। तो बेसिकली क्या होगा कि आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि हाँ भाई इस कॉन्सेप्ट को अपने को इस तरह से लगाना है, है ना। तो कॉन्सेप्ट का कॉन्सेप्ट रिवाइज हो जाएगा और उस कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन भी आपको समझ में आ जाएगा। ओके, तो I hope आप लोगों को मेरी अप्रोच समझ में आई हो।
अब जो नेक्स्ट कुछ मंथ्स हैं उसमें मैं लगातार टाइम टू टाइम ये जो वीडियो सीरीज़ है specially for target NEET 2022 in physics, इसको मैं अपलोड करती रहूँगी। मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना और इन वीडियो सीरीज़ को बहुत अच्छे से फॉलो करना, ठीक है। हर वीडियो सीरीज़ के एंड में मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दूंगी ट्राई करने के लिए, उन क्वेश्चंस को आप ट्राई करना, उनके सॉल्यूशंस मैं नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूँगी। ओके, तो I hope हम लोग साथ मिलकर आपकी ये जो Neet 2022 की जर्नी है इसको ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेसफुल बनाएं, ठीक है, और आप लोग अपना जो ड्रीम रैंक है उसको अचीव कर सकें। All the best students.